हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल मदर डॉटर कुकिंग शो में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्पेशल रेसिपी जो कि हमारी गाजर की बर्फी तो चलिया हम इसे बनाना शुरू करते हैं देखिए देखने में कितनी ला अच्छे से गर्म होने देंगे यह देशी गी है जैसी गी गर्म होगा इसमें हम यह गाजर जो कद्दू कस कर रखी है इसमें एट कर देंगे और इस अच्छे से चलाते रहेंगे इसे हमें अच्छे से पकाना है ताकि इसका जो एक्स्ट्रा मौशर है वो पूरा खत्म हो जो नेश्रल मोश्यर है वो पूरी तरह से अच्छे से सूख जाए थोड़ा हम इसे डखकर पका लेंगे जिसे कि जल्दी पक जाए तो यहां मैं इसे लो फ्लेम पर डखकर पका लूँगे और बीच बीच में चेक करती जाओंगे अब मैंने कुछ ड्राइफ रूट्स ले ल लिए और एक कप शकर ले लिया हमने उसे अच्छे से हम चाश्णी के फॉर्म में आने देंगे इस की फ्लेम को चालू कर दें गे और इस से अच्छे से पकने देंगे अब मैंने 200 ग्राम के करीब इसमें खोया एट कर दिया है उसे भी मैं अच्छे से पका लूँगी आप चाहें तो इसे स्ट्रेच पे इसमें केसर एट कर सकते हैं कलर के लिए या फिर आप जो खाने का कुकिंग कलर आता है वो भी इसमें एट कर सकते हैं देखिए इसका कितना अब हम उपर से इसमें ट्राइफ रूट एट कर देंगे जिसमें काजू है बादाम है पिष्टे हैं आप आपकी पसंद से जो भी ड्राइफ रूट आपको पसंदो वो सब इसमें एट कर सकते हैं अब काजू से हमने इसको अच्छे से डेकोरेट कर दिया है देखिए खान देखिए अच्छे से सेट हो चुका है और अब हमेंसे इस तरह से कट करके सर्विंग कर देंगे यह तो यह हमारी घर की गाजर की बरफी रेडी है तो आप भी जरूर ट्राइ कीजिए तब तक अगर आपारी वीडियो पसंद आए तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जदे साथ शेयर कीजिए प्लेस कीजिए बेल आइकन तेंक यू फर वाचिंग